नमस्कार साथियों, doctor Umang Khanna homeopathic clinic के इस प्रसारण में आपका स्वागत है। साथियों, आज हम बात करेंगे बच्चों में bed wetting की समस्या, enuresis की समस्या, बिस्तर रात में गीला करने की समस्या को ठीक करने की 10 कारगर होम्योपैथिक दवाओं के बारे में। यह साथियों एक बड़ी कॉमन समस्या है जिससे शायद हम लोग के सब लोग परेशान रहते हैं और गार्जियंस के बच्चे डांट भी खाते हैं। तो साथियों, अगर बच्चों में bed wetting की समस्या है तो उसकी homeopathy में बहुत कारगर दवाएं हैं। आज हम आपको इसकी 6 कारगर होम्योपैथिक दवाओं के बारे में बताएंगे। साथियों, एक बात हम पहले कह देना चाहते हैं, यह प्रोग्राम एक एजुकेशन पर्पस का प्रोग्राम है, यह आपकी एजुकेशन के लिए है। कोई भी दवा बिना कुशल चिकित्सक से पूछे ना लें, क्योंकि कभी-कभी homeopathy में पोटेंसी और दवा दोनों ही सिम्टम के आधार पर भिन्न यानी अलग-अलग भी हो सकती है। साथियों, चलते हैं हम लोग अब इस सफ़र पे, आपको 6 कारगर होम्योपैथिक दवाएं बताते हैं। homeopathy में सबसे अच्छी दवा साथियों bed wetting की है इक्विसिटम। अगर आपका बच्चा रात में bed wetting कर रहा है तो इक्विसिटम 30 2-2 बूंद दिन में 3 बार उसको सुबह दोपहर शाम दे सकते हैं। उसकी bed wetting की समस्या ख़त्म होने में इस दवा से बहुत लाभ मिलेगा, बहुत सहायता मिलेगी। साथियों, दूसरी दवा bed wetting की समस्या की बहुत अच्छी, जो कि बच्चा सोते ही पेशाब कर देता है। बच्चा सोया, उसके आधे एक घंटे के अंदर उसने पेशाब कर दी, बिस्तर गीला कर दिया। अगर साथियों ऐसी स्थिति आपके सामने आ रही है तो इसके लिए बहुत अच्छी दवा है कॉस्टिकम और सीपिया। कॉस्टिकम 30 आप 2-2 बूंद दिन में 3 बार उस स्थिति में ले सकते हैं जब आपके बच्चे को यहाँ दिक्कत हो रही हो और वह बच्चे का एक उसमें मेंटली एक सहानुभूति की स्थिति रहती हो, वो दूसरों से सहानुभूति रखता हो, सिंपथी रखता हो। अगर यह सिम्टम, मेंटल सिम्टम बच्चे के आप देख रहे हैं तो उसको कॉस्टिकम 30 आप 2-2 बूंद दिन में 3 बार दे सकते हैं। उसकी रात में सोते ही bed wetting करने की समस्या में बहुत लाभ मिल जाएगा। दूसरी दवा साथियों इसकी सीपिया 30 है। अगर बच्चा आपका चिड़चिड़ा हो, दुबला पतला और चिड़चिड़ा सा बच्चा है तो उसको आप सीपिया 30 2-2 बूंद दिन में 3 बार दे सकते हैं। साथ में कैमोमिला भी ऐड कर सकते हैं। यह 2 दवाएँ आप उसको 2-2 बूंद दिन में 3 बार दे दें, तब भी आपकी यह समस्या ख़त्म हो जाएगी। फिर साथियों एक और स्थिति आती है जब बच्चा सोने के बाद रात में कई बार पेशाब कर रहा है, सो गया, सोने के बाद कई बार पेशाब रात में बच्चा कर रहा है, उसकी साथियों बहुत अच्छी दवा है क्रियोजोट।
क्रियोजोट 30 आप 2-2 बूंद उसको तीन बार दे सकते हैं। जब बार बार बच्चा पेशाब कर रहा है सोने पे और उसकी पेशाब में सफ़ेदी या पीलापन ज़्यादा आ रहा है तो आप क्रियोजोट 30 दे दें। उसका सफ़ेदी और पीलापन जो वाइट और रेड सेडिमेंट है वो भी चला जाएगा और उसको इससे फ़ायदा भी मिल जाएगा, वो bed wetting की समस्या भी ठीक हो जाएगी। फिर साथियों एक स्थिति और आती है जब बच्चा जो urine कर रहा है उसमें बदबू बहुत है, फाउल स्मेल बहुत है। अगर ऐसी स्थिति आती है साथियों की जब उसमें फाउल स्मेल बहुत हो, बदबू बहुत हो, इसकी बहुत अच्छी दवा एसिड बेंज है। एसिड बेंजोइकम 30 या बेंजोइक एसिड 30 दोनों एक ही दवा है। इसका आप 2-2 बूंद दिन में यदि 3 बार बच्चे को दे देते हैं तो उसकी फाउल स्मेल भी ख़त्म हो जाएगी साथियों और उसको इसमें लाभ भी मिल जाएगा, उसका bed wetting की समस्या भी ख़त्म हो जाएगी। फिर साथियों एक और इसमें दवा आती है जब बच्चे के आपके कीड़े हो गए हो पेट में, यदि उसके कीड़े हैं और उसको या bed wetting की समस्या हो रही है साथियों, तो इसकी बहुत ही अच्छी दवा है सिना। सिना 200 पावर में आप 2-2 बूंद यदि उसे दिन में 3 बार दे सकते हैं तो आपके यह जो पेट के कीड़े भी उसके चले जाएंगे और इस कारण से हो रही उसकी bed wetting भी ख़त्म हो जाएगी। साथियों यह कुछ दवाएं थी जो आपको बच्चे को enuresis सही करने की थी। मैं फिर से आपके कह दूं, बिना कुशल डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के दवा ना ले, क्योंकि homeopathy में सिम्टम के आधार पर दवा और पोटेंसी जो हमने बताई है वो दोनों ही अलग हो सकती हैं। साथियों अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अगर आपको हमारा प्रयास पसंद आया हो तो इस वीडियो को शेयर करिए और अगर आपको साथियों ये पूरा कंसेप्ट पसंद आया हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। इससे हम लोग को अदृश्य ताकत मिलेगी। एक बेल बटन आपका नीचे लगा हुआ है, उस बेल बटन को दबा के आप जो है वह लगातार हम लोग के लेटेस्ट वीडियो की जानकारी ले सकते हैं, आपको नोटिफाई हो जाएगा। अगर साथियों आपके मन में कोई भी क्वेरी हो, कोई भी सवाल हो तो हमारे व्हाट्सएप नंबर 9415786380 9415786380 पर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर कमेंट पोर्शन में लिख के आप अपनी क्वेरी को लिख सकते हैं। हम कोशिश करेंगे आपको संतोषजनक और इफ़ेक्टिव जवाब दे पाएँ जो आपकी समस्या को कम करे। धन्यवाद।